तो सितंबर के महिने से जूड बोल रही है BCCI, सितंबर के महिने से लगातार contradicting statements दे रही है BCCI और पूरी तरीके से 6-8 महिने की planning करके यानि की अपरैल माई के महिने से planning करके विराट पोली से ये कप्तानी ली गई है और इस वीडियो में एक एक करके सारे events में आपको chain wise बताओंगा ताकि आपको कोई confusion ना हो और इस बारे का पूरे तरीके से आप समझ जाओगी कि किस तरीके से भारतिय क्रिकेट इस समय जूले पे जूल रहा है, खत्रे में लटक रहा है और किस तरीके से विराट कोली को planning करके शिकार बनाया गया है अपने agenda, propaganda और अपने गुसे का What's going on everyone, welcome back to my YouTube channel और जैसा कि अब तक आपको खबर तो पता चली गई होगी कि रोहित शर्मा को one day और T20 का नया captain बना दिया गया है और रोहित शर्मा को test cricket में भी vice कप्तान बना दिया गया है वहीं विराट कोली बनेंगे, test cricket में कप्तान बनें रहेंगे लेकिन इस видео में हम यह बात करेंगे कि सिर्फ एक line लिख के विराट कोली को कप्ताने से हटा दिया गया वो विराट कोली जो इस समय भारत का सबसे बड़ा सूपर स्टार है भारतिय क्रिकेट का सबसे बड़ा सूपर स्टार है वर्ल्ड क्रिकेट का सबसे बड़ा सूपर स्टार है दुनिया का सबसे बेस्ट बल्लेबाज है और BCCI के लिए कमाई का सबसे बड़ा जरिया भी है तो इस वीडियो में मैं आपको बतानों कि आखिर BCCI ने ऐसा कैसे किया है ऐसा क्यों किया है लेकिन वीडियो से पहले सबसे पहले मैं इस बात को ख्लियर कर दू कि मुझे ना ही विराट कूली से कोई प्राबलम है ना ही मुझे रोहित शर्मा से कोई प्राबलम है अगर आप लोगोंने मेरे पिछली वीडियो देखी दूगी तो मैंने उसमें कहा था कि वाइड वॉल में एक ही कप्तान रहना चाहिए क्योंकि दुनिया इसी धर्रे पर चल रही है और इस धर्रे पर BCCI भी चलना चाह रहा है इंडिन क्रिकेट भी चलना चाह रहा है लेकिन इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि रोहित शर्मा को टेस्ट का वाइफ कप्तान बना देना और उसके बाद एक लाइन लिक के विराट भूली को हटा देना कोई प्रॉपर अरॉंसमेंट नहीं कोई प्रॉपर इंटर्व्यू नहीं कोई प्रॉपर प्रेस रिलीज नहीं कोई प्रॉपर प्रेस कॉन्फरेंस नहीं ये कर रहे हैं कि क्या ज़रूद थी और उसके बाद जो इवन्स सामने आ रहे हैं उसके बारे में खुलकर बात करेंगे और आपको ये बताऊंगा मुझे यहाँ कप्तानी से कोई इशू नहीं है लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से भारकी क्रिकेट इस समय थिल लाइन पर डटक रही है और किस तरीके से एक के बादे खराब decision की वज़े से हमाई results भी खराब होने हैं हमारा World T20 भी खराब हुआ है और होप सुली हमारा जो अगला World Cup है वो इसकी भेट नहीं चड़ेंगा अगर हम आज ही इससे सीख ले लेंगे ऐसा कि आपको याद होगा कि 8 सितंबर को भारत की World T20 2021 के लिए team announce हुई थी और 16 सितंबर को विराड कोहली ने tweet करके Instagram पे post करके इस बात का एलान किया था कि वो भारत की T20 कपतानी छोड़ देंगे T20 World Cup के बाद लेकिन उन्होंने वन डे और टेस्ट में कपतान बने रहने की बात कही थी और उस पर फोकस करने की वज़े से T20 कपतानी छोड़ने की बात कही थी अगर आप उससे थोड़ा सा पीछे जाए जब team इंडिया इंगलन में सीरीज खेल रही थी तो केश श्रीनेवास राउने टाइमस ओफ इंडिया में एक आर्टिकल लिखा था जिसमें उन्होंने बताया था कि किस तरीके से BCCI कपतानी को लेकर विराट कोली से बात कर रहा है और इसी वज़े से BCCI प्रेसिडेंट सौरफ गांगली और BCCI सेकरेटरी जैशा इंग्लेंड के दौरे पर वहाँ पर इंग्लेंड गय हुए थे और इस बारे में टीम मैनेजमेंट से वहाँ पर बात कर रहे थे इंक्लूडिंग विराट कोली तो ये बात जब वहाँ पर निकल कर सामनी आई तो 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 ये कहा गया था कि विराट कोली ने यह जो कप्तानी T20 की छोड़ने का फैसला किया है वो बोल्ड की प्रेशर में किया है और बहुत से जर्नलिस्ट ने बहुत बड़े बड़े एजंडे चलाए रात को 8 बजी अपने अपनी यूटीव चैनल पे और बहुत कुछ बताया कि किस तरीके से टेस्ट की टीम वहाँ पर खुश नहीं थी विराट कोली से कैसे पुजारा रहा रहा ने अश्विन ने कंप्लेंड की जिसको बाई दवे रवी चंदर नशुन ने खुदी उसका बाद ने इंस्टेग्राम पे मजाग उडाया था इन सब रिपोर्ट्स का हाला कि उन्होंने कहा कि सीनियर प्लेयर खुश नहीं थे अब यहाँ पर पहला सवाल तो मेरा जर्नलिस्टों से है कि भाई आप जो भी जर्नलिस्टों आप बहुत आपने 25 साल काम किया है एक सिंपल लॉजिक अगर हम यहाँ पर समझ लें तो BCCI गई थी बहलब BCCI सेक्रेटेरी और प्रेजिडेंट गए थे इंगलेंड ठीक है इंगलेंड में आपके में टेस्ट प्लेयर कौन है पुजारा, रहारे, इशान शर्मा, उमेश यादव भाई जसी बुमरा के तो खुद विराट कोली से बहुत अथी रिलेशन है और वो तो कुछ ना करते हुए भी मतलब कंटेंडर बने हुए है वाइस कपतानी के जबकि वो तो इतना ज़्यादा क्रिकेट और प्लेयरों के मुकाबले खेलती भी नहीं क्योंकि वो फास बुलर है उनको रेस्ट कीज़वत पड़ती है तो जसी बुमरा तो वहाँ कंप्लेंड करने नहीं लग रहे है केल राहल तो खुदी टेस्टीम में पर्मनेंट नहीं है तो वो क्या कंप्लेंड करेंगे विराट कोली की तो जो test के प्लेयरों ने complain की थी विराट कुली की regarding the test team वो कि T20 खेलते कहा है तो अगर उनकी complain सुनके BCCI ने विराट कुली से test T20 की कप्तानी लेने की बात नहीं तो इससे test की team का क्या फायदा हुआ जो test के प्लेयर है जैसे रहाणे, पुजारा, इशार, शर्मा, उमी, शादव इनका क्या फायदा हुआ कोई फायदा नहीं हुआ तो ये बिलकोल बेबुनियाद और इग्नम बेवकूफी वाली बात लेगी Coming back to the BCCI अब BCCI ने ये कहा कि भाई विर आपको याद हुआ कि अरोन थूमल जो ट्रेजडर है उनका एक स्टेट्मेंट आया कि भाई विराट से हमारी कोई बात ही नहीं हो रही कप्तानी को लेके और विराट से हमारी कोई इस बारे में चर्चा नहीं हुई अब पहला मेरा सवाल ये है कि जब आप जानते हो कि T20 World Cup आ रहा है तो आप क्यों एक बने-बना एक कप्तान के दिवाग में कप्तानी का पेज घुसेड़ना चाहते हो पहले तो मैं ये समझना चाहता हूँ अगर आप T20 World Cup होने देते T20 World Cup भारत हार जाता जैसे हुआ अगर भारत T20 World Cup हार जाता तब आप कहते कि देखिए भाई आपको हमने कई टोर्नमेंट दिये चैंपिन्स टोफी 50 ओर का वर्ल का 20 ओर का वर्ल का समय आपने कप्तानी कर ली अब आप चाहरे है कि भी रोहित शर्मा को ट्राइ कर लिया जाए इस बार में आप क्या सोचते है तो विराट कोली की जो भी राय होती हाँ ना फिर उसको उससाब से डील किया जाता आपने पहले ही उसमें उंगली कर दी कि नहीं भई कप्तानी छोड़ो यह है विराट कोली ने फिर उस चीज़ को उन्होंने परक लिया या वर्कलोड मैनेजमेंट के बाद में उन्होंने जो भी फैसला लिया हो उन्तर उन्होंने वर्बली दबाव नहीं डाला गया था खैर विराट कोली ने वो कप्तानी छोड़ी उन्होंने वंडे और टेस्समैचों में कप्तान बदे रहने की बात कही उसके बाद हम न्यूजलें से सीरीज खेले फिर अचाना कूरा मीडिया में ये माहोल बना दिया गया कि वंडे में एक कप्तान टे-टे-टे में कप्तान वंडलफ सेम कप्तान सेम कप्तान सेम कप्तान वाइड बॉल में सेम कप्तान वाइड बॉल में सेम कप्तान टेस्समैला कप्तान ये पूरा माहोल बना दिया गया और जब ये पब्लिक के दिमाग में बात बैठ गई, जब बठा दी गई थूरू सोचल मेडिया, थूरू न्यूस चैनल, थू वेब पोर्टल, थूरू एवरिटिंग, जब ये बात बैठा दी गई पब्लिक के दिमाग में उसके बाद ये अनाउंसमेंट हुआ, आप इंतिजार कर रहे थे कि अगर ये T20 World Cup हमें जिता देगा, तो इसको वंडेम कप्तान रहने देंगे, अगर ये T20 World Cup हमें नहीं जिता पाया, जो कि नहीं जिता पाया विराट कोली, क्योंकि आपने पहले ही टीम का माहल वहाँ पर खराब कर दिया था, रविशास्तरी एक एक करके पत्ते खोली रहे ना, आपने T20 का माहल वहीं खराब कर दिया T20 World Cup से पहले, और उसके बाद विराट कोली को आपने वंडे की कप्ताने से करा दिया अब BCCI President Saurav गावली साहब ये कह रहे हैं कि मैंने विराट से कहा था कि कप्तानी ना छोड़ना, नि तो मंडे की कप्तानी भी ये तुम से छील लेंगे, तो भाई उसी टाइम आप अनॉंसमेंट कर देते न, और आपने कैसे किया Mr. Rohit चर्माविल कैप्टेन इंडिया, कुछ नई, अगले दिन जब पब्लिक का बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग होने लेगी, तब अगले दिन आप लिख रहे हो थैंक्यू, विराट, ये, विराट, वो, विराट आपने 5 साल से कप्तानी करते हुए आपके सबसे बेस्ट बल्लेबास को कह दिया कि आप दे थैंक्यो तक नहीं बोला, आप दे का Mr. Rohit चर्माविल कैप्टेन इंडिया, क्योंकि हम चाहते हैं कि ये की कप्तान हो, आरे भाई, आप चाहते होंगे जो चाहते होंगे, आप कम से का में courtesy, तो follow कर ये, कोई press conference नहीं, कोई proper statement तक आपने ने दिया, दो लाइने ट्विटर पर आपने लिखके चेप दी और उसी से सब समझ गए कि ये होगा, अब अलब ये कोई dim, वो थोड़ी चल लिए, dictatorship कि आप जो करते जाओ, वो होगता जाएगा, और हम बस बेवकूफों के तरह टीवी देखते हैं, अच्छा, ये कप्तान है, अच्छा, वो कप्तान है, तो भी काहे बाद के हमसे इतने जूता लेके थोड़ी मारेगी, खेर, तो वहाँ पर आपने रोहिच शर्मा को बनाया, टेस्ट का वाइस कप्तान, वंडे का कप्तान बनाया, आपने केल राहूल को टीटी का वाइस कप्तान बनाया है, most probability केल राहूल ही वंडे के वाइस कप्तान भी बनेंगे, तो एक बा बताओ, जो रूट खेलते हैं, टेस्ट क्रिकेट, जो रूट टीटी क्रिकेट नहीं खेलते हैं, और आपके आरॉन फिंच जो हैं, वो खेलते हैं, टीटी को वंडे क्रिकेट वो टेस्ट क्रिकेट नहीं खेलते हैं, उसके बाद आप वाइस कप्तान बनाया है, ग्लेन मैक अपतान हो, अब रोहिद चरमा आपके तीनो format player है और तीनो format में leadership role में है वो, विराट पोली आपके आपके K.L. राहुल तीनो format player है और जो चौता इसिंपल फॉर्मुला है, अब आप आपने वंडे सीरीज खेलनी है उसके बाद आपने T20 सीरीज खेलनी है यह सिंपर फॉर्मूला है अब आप वर्कलोड तो मैनेज करना ही है क्योंकि राहुल दरविट भी इस बारे में बोल कुके है और बायो बबल लाइफ को देखते हुए भाई कितना खिला लोगे कर जान थोड़ी ले लोगे खिला ली की तो अगर रोही चर्मा टेस्ट क्रिकेट खेलेंगे तो क्या वो वंडे क्रिकेट छोडेंगे यह T20 क्रिकेट छोडेंगे क्योंकि वहाँ तो वह कप्तान है वो तो वह छोड़ नहीं सकते तो क्या वो फाइदा हुआ, मेरी समझ से बाहर है उसके बाद आपने केल राहूल को अगर दोनों फॉर्माइटों में वाइस कप्तान बना रखा है तो अगर रोहित चर्माट टेस्ट क्रिकेट खेलेंगे और वंडे क्रिकेट छोडेंगे और तो क्या केल राहूल वहाँ तीनों फॉर्मेट खेलेंगे उनको आराँ नहीं मिलेगा और अगर केल राहूल टेस्ट क्रिकेट चोडेंगे म Azalt तो यह सब आपको सोचना चाहिए कि जो दूसरे टीमों का और बाइद यह बता दू आपकी जो विमेंस क्रिकेट टीम है उसना मिताली राज आपकी टेस्ट और वंडे की कप्तान है और टीटुन दे क्रिकेट वह नहीं खेलती वहां हर्मन प्रीट को और कप्तान है तो हर्मन प्रीट को आप क्यों नहीं बनाते है वंडे का और टीटुन टी का विमेंस क्रिकेट के लिए अलग रूल है मेंस क्रिकेट के लिए अलग रूल है वै क्रिकेट तो गेंद और बल्ले से ही खेली जाती है तो यह आपकी तो कर रहे हो और आप कॉपी तो कर रहे हो अस्ट्रे लिया टूर पे भी वो वन डे उटी टुन्टी सीरीज नहीं खेल पाए थे, पहले दो टेस्स मैच नहीं खेल पाए थे, एगलेल सीरीज में भी उनके घुटने में चोट लगे थे, वो आपके IPL का पहला मैच नहीं खेले थे, तो यह सारी चीजे आपको देखने बहुत ज़ ज़्यादा होने लगा है, इतना भी ग्रूम नहीं करना होता है, सारफ गंवली बहुत ज़्यादा ग्रूम किये गए थे, जब वो खुश कप्तान बरे थे, यह भी मेरी समझ में नहीं आता है, खैर, क्योंकि यह सारे IPL में कप्तानी करते हैं, भाई वाई वास चीख तो र और यह अब जैशा कहने हैं कि वो 6 महिने से विराट कोली से बात कर रहे थे, तो बहुत ज़्यादा कॉंटरिटिंग स्टेट्मेंट्स आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा रायता फैल चुका है और उमीद करते हैं, विराट कोली टेस्ट टीम की कमान कम से कम संभाल लेंगे, रहे चर्मा वंडे की संभाल लेंगे, और यह जो रायता फैला हुआ है, इसका असर हमारे क्रिकेट पर नहीं पड़ेगा, अब इस पूरे मामले में आपका क्या उपीनियन है, make sure to write it in the comment section down below, अगर आपको लगता है, अगर आप मेरी बात से इत्तफाक रखते हो, तो प्ली